Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. चलिए डिस्कस करते हैं 2 January 2021 के daily current affairs. और आपको अगर सीरीज पसंद आ रही हो, इसको सपोर्ट करना चाहते हैं तो make sure to like the video, like का बटन दबाइएगा और कोशिश करते हैं यहाँ पर 25,000 लाइक्स की। Let's go for 25,000 likes. So पहला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि के सिवान साहब जो आजकल काफ़ी न्यूज़ में है क्योंकि इनको एक्सटेंशन मिल गई है। देखो क्या है कि इनकी रिटायरमेंट ड्यू थी January 14 2021 में, मगर अब इनकी नौकरी एक्सटेंड कर दी गई है एक साल के लिए। तो आपको बताना है कि जो एक्सटेंशन इनको मिली है ये किसने प्रोवाइड करी है। यहाँ पे आपकी ऑप्शंस है, सही उत्तर यहाँ पे है option, option D, appointments committee of union cabinet. इसने एक्सटेंशन दी है एक साल की इसरो के चेयरमैन को। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो चेयरमैन है ये है देश के प्रधानमंत्री, और इस कमेटी में आपको होम मिनिस्टर साहब भी मिलेंगे। और ये कमेटी बहुत सी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स करती है in the government of India. यहाँ पे आप अगर देखें ये सब अपॉइंटमेंट्स कमेटी के निर्णय के हिसाब से जो पोस्टें तय होती है कि किसको मिलेगी ये post. Solicitor general of India, controller general of defence accounts, director general of defence estates, बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट्स हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेटी है ये अपॉइंटमेंट्स की। सो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसके साथ रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के फ्रंटलाइन वॉरशिप्स के लिए 10 Lynx U two fire control system procure करने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सही उत्तर यहाँ पे है option, option C, Bharat electronics limited. ये भी सरकारी कंपनी है, इसने साइन किया है एक कॉन्ट्रैक्ट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ, जिसके लिए इंडियन नेवी को ये प्रोवाइड करेंगे 10 U two fire control system. और यहाँ पे आप देखेंगे ये फोटो है और ये जो नाम से लग रहा है फायर कंट्रोल सिस्टम, ऐसे सुनने में लग रहा हो कि आग लगेगी तो इसको कंट्रोल करेगा, नहीं। फायर कंट्रोल मतलब कि जब आप फायरिंग कर रहे हो, शूटिंग कर रहे हो, तो जो टारगेट है उसको प्रॉपरली आप लॉक कर पाओ, उसके लिए है ये Lynx U two. It is design to acquire, track and engage targets amid sea cluster. बहुत ही इंपॉर्टेंट है नेवी के लिए और 10 प्रोक्योर करेगी Indian navy for the time being. अच्छा, बीईएल के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? नई दिल्ली में नहीं है, ये है बेंगलुरु में। कई लोग गलत कर देते हैं। ये भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे बेंगलुरु में और इसको फाउंड किया गया था 1954 में। और आज के समय भारत में बीईएल के हैं 9 बहुत ही इंपॉर्टेंट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि हाल ही में कितने राज्यों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने global housing technology challenge India के तहत लाइट हाउस प्रोजेक्ट की फाउंडेशन रखी? यहाँ पे आपकी ऑप्शंस हैं, कितने राज्य हैं यहाँ पर। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन सी अगेन, 6 स्टेट्स। देखो 6 स्टेट्स हैं, वहां पर नींव रखी गई है लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स की by the prime minister of India. अब लाइट हाउस से ये वो मतलब नहीं है कि कोस्टल एरिया में जो होते हैं लाइट हाउस शिप के लिए, ये लोगों के रहने के लिए घर हैं और ये प्रोजेक्ट का नाम है लाइट हाउस प्रोजेक्ट और जो फाउंडेशन स्टोन है इसकी रखी गई थी। और आज के समय जो ये लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स हैं ये बन रहे हैं इन स्टेट्स में, मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु, झारखंड, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश। और इस इनिशिएटिव के बाद एक हज़ार घर बनाए जाएंगे इन लोकेशंस पर इन ऑल सिक्स स्टेट्स। और ये सब किया जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की हाउसिंग फॉर ऑल बाय 2022 स्कीम के अंडर। बहुत ही इंपॉर्टेंट सपना है हमारा कि 2022 तक देश में कोई भी बिना घर के ना हो, तो उसके लिए ये सब इनिशिएटिव्स काफ़ी हद तक न्यूज़ में है। So make sure to remember this. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आजकल न्यूज़ में भी है। डीआरडीओ ने कब सेलिब्रेट किया है अपना स्थापना दिवस, फाउंडेशन डे? ये आपके सामने ऑप्शंस हैं। सही उत्तर यहाँ पर है सी, फर्स्ट January. फर्स्ट January को डीआरडीओ ने सेलिब्रेट किया है अपना सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे। डीआरडीओ के हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे नई दिल्ली में और आज के समय यहाँ पर चेयरमैन है सतीश रेड्डी साहब। डीआरडीओ का एक मोटो भी है, संस्कृत में हम इसको कहेंगे बलस्य मूल विज्ञानम, मतलब कि जो ताकत है, जो स्ट्रेंथ होती है, उसका ओरिजिन, उसका जो सोर्स है वो है ज्ञान। बहुत ही सुंदर मोटो है डीआरडीओ का। और यहाँ पे आप देख पाएंगे डीआरडीओ ने यहाँ पर कहा है कि जो हमारा सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे है, हम वादा करते हैं कि देश को सेल्फ रिलायंट बनाएंगे इन डेवलपिंग इंडिजिनस वेपन्स और टेक्नोलॉजी। और 2020 में अगर हम देखें तो डीआरडीओ ने बहुत कुछ करके दिखाया था। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट नई वेरिएंट की लैंडिंग हुई आईएनएस विक्रमादित्य में, एयरक्राफ्ट कैरियर में डेमोन्स्ट्रेशन हुआ एच एस टी डी वी का, मतलब कि India in the future hypersonic missile बना सकता है। क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन का डेमोन्स्ट्रेशन हुआ, इस पर मेरी एक अलग से वीडियो भी है। उसके अलावा supersonic missile assisted release torpedo जो है स्मार्ट, इसका भी टेस्ट हुआ, क्यू आर एस एम का टेस्ट हुआ। तो ये सब जो बहुत ही इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स थी डीआरडीओ की, मैंने लिस्ट कर रखी है, ये आपको PDF में मिल जाएगी। और यहाँ पर आप देख पाएंगे जो हमारे रक्षा मंत्री है, ये भी यहाँ पर सेलिब्रेट कर रहे हैं डीआरडीओ का फाउंडेशन डे। सो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। हाल ही में केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स और ट्रांसपोर्ट हब परियोजना के निर्माण की मंजूरी दी है? यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं, कौन सा भैया शहर है यहाँ पे? सही उत्तर यहाँ पे है option, option B, greater Noida में। देखो ग्रेटर नोएडा में बनेगा एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण multi modal logistics and transport hub project. इसमें देखो सरकार कह रही है, सरकार के शब्द है यहाँ पर, एक लाख लोगों को रोजगार मिलेगा और इसमें लागत आएगी इसको बनाने में 3884 करोड़। एक्चुअली मोदी जी ने टोटल यहाँ पर seven thousand, seven thousand seven hundred and twenty five crore के प्रोजेक्ट्स की अनाउंसमेंट करी है। यहाँ पे आप देख पाओगे प्रोजेक्ट कौन कौन से हैं। एक तो है इंडस्ट्रियल नोड्स इन कृष्णापट्टनम, ये है इन आंध्र प्रदेश, और दूसरा है इंडस्ट्रियल नोड एट तुमाकुरु, ये है इन कर्नाटका।
इन दोनों की जो कॉस्ट है ये भी आप देख पाएंगे यहाँ पर। और इन दोनों प्रोजेक्ट्स में भी ऑलमोस्ट बताया जा रहा है कि लगभग आप कह सकते हैं 80 से लेकर नब्बे हज़ार लोगों को रोजगार मिलेगा। और यह ऑब्वियसली किया जा रहा है आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंडर। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये डेवलपमेंट है, इसको भी याद रख लेना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है, स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन है। भारत के सिक्सटी सेवंथ चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? आजकल न्यूज में है टॉपिक। सही उत्तर यहाँ पे है option, option C, Leon Mendonca. सिर्फ 14 साल की उम्र में, बहुत ही यंग एज में ये बन गए हैं इंडिया के sixty seventh grand master. Grand master highest status होता है चेस की कैटेगरी में, और ग्रैंड मास्टर बनने के लिए काफ़ी कंपटीशन जीतने होते हैं, अपनी जो रेटिंग है ये काफ़ी इंप्रूव करनी होती है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है, Leon Mendonca is India sixty seventh grand master. और Viswanathan Anand probably India's greatest chess player ever, इन्होंने भी यहाँ पे इस पर ट्वीट किया है, congrats Leon on becoming sixty seven grand master. So आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछ रहे हैं कि web based digital ocean app को हाल ही में किसने लॉन्च किया था? ये जो टॉपिक है काफ़ी न्यूज़ में आजकल। सही उत्तर यहाँ पे है option, option C, I N C O I S. I N C O I S ने लॉन्च किया है इस डिजिटल ओशन ऐप को। I N C O I S है क्या बेसिकली? देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है Indian National Centre for Ocean Information. इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे हैदराबाद में। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है under the Ministry of Earth Sciences, जहां पर मिनिस्टर हैं हर्षवर्धन साहब। और इस ऑटोनॉमस बॉडी को सेटअप किया गया था 2007 में। ये लोग बहुत सा काम करते हैं, डेटा इकट्ठा करते हैं रिगार्डिंग ओशंस, यहाँ पे क्या क्लाइमेट चेंज दिख रहे हैं हमको, बहुत सारा जो डेटा है ये सब ये रिकॉर्ड करते हैं। और इसके लिए अब एक वेब बेस्ड ऐप लॉन्च कर दिया इन्होंने यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख पाएंगे डिजिटल ओशन है इस ऐप का नाम। सो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपसे ये पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन हाल ही में बना है associate member International Organisation of Securities Commission का। ये जो है International Organisation of Securities Commission बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल कमीशन है, संगठन है ये, और इसका हाल ही में एसोसिएट मेंबर बना है I F S C A. और I F S C A की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है International Financial Services Centre Authority, ठीक है। और इसको एस्टैब्लिश ही किया गया था अप्रैल 27 2020 में under the International Financial Services Centres Authority Act of 2019। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? हेडक्वार्टर्स हैं इसके गुजरात में। और यह मेंबर बन चुका है International Organisation of Securities Commission का, जिसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे मैड्रिड, जो राजधानी है स्पेन की। और ये देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर सिक्योरिटीज रेगुलेटर, जो लोग ट्रेडिंग करते हैं, जो लोग ग्लोबल मार्केट्स में, अ, ट्रेड करते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी बात है यहाँ पर कि इंडिया ज़्यादा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के साथ जुड़ रहा है और जो हमारी फाइनेंशियल सर्विस सेंटर अथॉरिटीज़ हैं उनको इंटरनेशनली भी एक्सेप्टेंस मिल रही है। सो, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसको अपॉइंट किया गया है as new chairman and CEO of railway board. बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल सा क्वेश्चन है, मगर बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है ये इंडिया में। रेलवेज अपने आप में एक ह्यूज जॉब प्रोवाइडर है, इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे जो नए सीईओ हैं रेलवे बोर्ड के, ये हैं श्री सुनीत शर्मा। तो congratulation to him, he has taken over the charge of new chairman and chief executive officer CEO of railway board, ministry of railways. और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसकी नोटिफिकेशन भी है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की। लास्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर यह है कि पहला international day of epidemic preparedness, ये देखो डे बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने हाल ही में पेंडेमिक देखा है। एपिडेमिक पेंडेमिक से डिफरेंट होता है। पेंडेमिक मतलब कि जो बीमारी पूरी दुनिया में फैल गई, जैसे कोविड नाइन्टीन है, ठीक है, ये बीमारी पूरी दुनिया में फैल गई। एपिडेमिक होता है कि एक पर्टिकुलर रीजन में बहुत ही ज़्यादा भीषण तरीके से कोई बीमारी अगर फैल जाती है तो हम उसको कहेंगे एक एपिडेमिक। तो international day of epidemic preparedness ये ऑब्जर्व किया था हाल ही में ए 27 दिसंबर को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसको याद रख लेना, किसी भी एग्जाम में, SSC Bank किसी भी एग्जाम में आपसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। सो आगे बढ़ते हैं। सो अब बात करते हैं उस प्रश्न की जो मैंने आपसे पूछा था फर्स्ट January 2021 को कि कौन सा देश है जिसने आज तक men's T twenty world cup नहीं जीता। और सही उत्तर यहाँ पे है ऑस्ट्रेलिया। और यहाँ पर रवीश यादव, देवेश राजपूत, उसके अलावा नॉलेज सीकर्स ने तो कमाल कर दिया, ढाई हज़ार लाइक, वाह, ढाई हज़ार लाइक यहाँ पे मिले हैं। और बहुत ही लोगों ने अच्छे यहाँ पे फैक्ट्स प्रोवाइड किए हैं कि जो हाल ही में हुए हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, ये किस कंट्री ने होस्ट किए हैं। और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के बारे में भी लिखा हुआ है, यहाँ पे कैपिटल क्या है, करेंसी क्या है, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे कौन है। Good information, good solid information, kudos to all of you. अब बढ़ते हैं आज के प्रश्न के बारे में। एसएससी सीजीएल 2019 में ये प्रश्न प्रकट हो गया था। प्योर पॉलिटी का क्वेश्चन है, जिसने पॉलिटी अच्छे से पढ़ी है वो बिना गूगल करे आराम से इसको आंसर कर लेगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि right to freely move throughout the territory of India, Hindustan में फ्रीली आप कहीं भी जा सकते हैं, ये जो आपका फंडामेंटल राइट है ये लिखा है संविधान के कौन से आर्टिकल में। ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, आर्टिकल 24, आर्टिकल 14, आर्टिकल 21 या फिर आर्टिकल 19। इसको अटेम्प्ट करो और लिखने के लिए तो यहाँ पे बहुत कुछ आपके पास है। अपनी पॉलिटी की जो नॉलेज है ये शेयर करिए और do make sure कि जो आंसर आपको दिखे कि अच्छा लग रहा है उसको आप लाइक करिए, appreciate that answer as well. मिलके नॉलेज शेयर करते हैं because sharing is caring. ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.